अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज लेकर आया हूँ आपके लिए Fair and Lovely कंपनी की new hydra glow serum cream, जो कि न्यू आई है मार्केट में, लेकिन आजकल इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है और बहुत ज़्यादा सेल हो रही है। तो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ इस क्रीम का कंप्लीट रिव्यू शेयर करने वाला हूँ, जैसा कि इसकी प्राइस, इसके इंग्रेडिएंट्स और इसके बेनिफिट्स। फिर लास्ट में हम इस क्रीम का कंपैरिजन भी करने वाले हैं Fair and Lovely की पुरानी क्रीम के साथ कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। अगर आप ये क्रीम पहले यूज़ करते हैं तो क्या आपको ये क्रीम ट्राई करनी चाहिए या फिर नहीं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बस इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि मेरी और भी न्यू आने वाली मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो चले अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इस क्रीम की प्राइस, इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स और इसके बेनिफिट्स। उसके बाद फिर हम ये दोनों ही क्रीमें अप्लाई कर कर भी देखेंगे कि इन दोनों में कितना फ़र्क है, लगने के बाद आपको किस तरह की ये लुक देती हैं क्रीमें। तो सबसे पहले अगर बात की जाए glow and lovely hydra glow serum cream की प्राइस की, तो बैक साइड पर इसकी प्राइस मेंशन की गई है। तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिलता है ये सिक्सटी ग्राम का जार। जबकि अगर प्राइस देखी जाए इनकी पुरानी क्रीम की, तो ये क्रीम हमें मिल जाती है मार्केट में फोर हंड्रेड रुपीज़ की, तो हंड्रेड रुपीज़ इस क्रीम के ज़्यादा हैं। अब अगर बात की जाए इस क्रीम के इंग्रेडिएंट्स की, तो साइड पर ही इसके इंग्रेडिएंट्स मेंशन किए गए हैं, जैसा कि two X, vitamin B three, C and E, जो कि आपकी स्किन की हाइड्रेशन करता है फॉर ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए। और अगर बात की जाए इस क्रीम के कुछ बेनिफिट्स की, तो इस साइड पर इसके बेनिफिट्स दिखाए गए हैं, जो कि मैं आपको बता देता हूँ। इस पर मेंशन किया गया है कि ये बिल्कुल ही लाइट वेट फार्मूला है, जो कि आपकी स्किन की डीप हाइड्रेशन करेगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाएगा और आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। और इस साइड पर इसकी पिक्चर दिखाई गई है जो क्रीम अंदर से हमारी निकलने वाली है। तो कर लेते हैं इसको ओपन और देखते हैं कि अंदर से ये क्रीम किस तरह की निकलने वाली है। तो ये आप देख सकते हैं glow and lovely hydra glow cream, बहुत ही शाइनी सा इसका कैप है क्रीम का। साथ ही हम अपनी दूसरी क्रीम भी ओपन कर लेते हैं, क्योंकि हम अप्लाई कर कर देखने वाले हैं दोनों क्रीमों में कितना फ़र्क है। बड़ी ही फेमस क्रीम रही है और तकरीबन आपने भी इसको ज़रूर यूज़ किया होगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इन दोनों ही क्रीम्स की फ्रेगरेंस की। ये आप देख सकते हैं इस पर Glow and Lovely भी मेंशन किया गया, जो इनकी सील लगी हुई है इस क्रीम के ऊपर, जबकि इस पर हमें इस तरह के कुछ भी लिखा हुआ नहीं मिलता था जो इनकी पुरानी पैकिंग है। वाइट कलर है दोनों ही क्रीम्स का। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं इन दोनों क्रीम्स की फ्रेगरेंस की, तो मुझे जो इनकी ये न्यू क्रीम है इसकी फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा पसंद आई है, क्योंकि बिल्कुल ही लाइट फ्रेगरेंस है इसकी। जबकि जो ये क्रीम है आप लोगों ने भी इसको ज़रूर अप्लाई किया होगा, इसकी फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो अब एक बार इसको अप्लाई कर कर भी देखते हैं दोनों ही क्रीमों को। तो साथ ही मैं आपको करीब से इस क्रीम का टेक्सचर भी दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं।
और थोड़ा सा ही मसाज करने से ये क्रीम आपकी स्किन में अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो जाएगी। बिल्कुल ही लाइट फ्रेगरेंस है जो कि पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अब साथ ही हम ये पुरानी वाली क्रीम भी ट्राई करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहला फ़र्क तो मैं आपको बता देता हूँ जो मुझे फील हुआ लगाते हुए दोनों क्रीम में। जो इनके ये न्यू वाली क्रीम है, जैसा कि इस पर मेंशन किया गया है, बिल्कुल लाइट वेट फार्मूला है। तो जब मैं इस क्रीम को अप्लाई कर रहा था तो मुझे बिल्कुल ही लाइट वेट फील हो रही थी ये क्रीम, जबकि ये क्रीम मुझे थोड़ी सी थिक फील हो रही है अप्लाई करते हुए। ये क्रीम थोड़ी सी थिक फील हो रही है मुझे, जबकि वो बिल्कुल लाइट वेट फील हो रही थी। तो अप्लाई कर लिया है मैंने दोनों ही क्रीमों को, फ़र्क आप लोग खुद देख सकते हैं। मुझे ये वाला हाथ थोड़ा सा ज़्यादा ग्लोइंग फील हो रहा है। अब अगर बात की जाए इन दोनों क्रीमों में से आपको कौन सी बाय करनी चाहिए, तो मैं आपको बता देता हूँ पर्सनली मुझे तो ये क्रीम ज़्यादा पसंद आई है। क्यों पसंद आई है वो भी आपको बता देता हूँ वजह, क्योंकि ये मुझे पहली बात तो इसकी फ्रेगरेंस भी ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि बिल्कुल लाइट सी फ्रेगरेंस है, जबकि इसकी फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा तेज़ है पहली। और दूसरी बात, ये क्रीम बिल्कुल ही लाइट वेट फील हो रही थी मुझे अप्लाई करते हुए, जैसा कि इस पर भी मेंशन किया गया है, बिल्कुल लाइट वेट फार्मूला है, जबकि ये क्रीम बहुत ज़्यादा थिक है। इसको तो थोड़ा सा ही मैंने अप्लाई किया और ये स्किन में अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब भी हो गई और एक ग्लोइंग सा लुक भी दिया इस क्रीम ने। तो वैसे तो इनकी ये दोनों ही क्रीमें बड़ी फेमस जा रही हैं, आप दोनों में से कोई भी बाय कर सकते हैं, लेकिन पर्सनली मुझे ये क्रीम ज़्यादा पसंद आई है। साथ ही मैं आपको इस क्रीम को यूज़ करने का तरीक़ेकार भी बता देता हूँ। तो जिस तरह हम नॉर्मली कोई भी डे क्रीम यूज़ करते हैं, जिस तरह हम ये क्रीम यूज़ करते थे, सेम वैसे ही हमने इस क्रीम को भी यूज़ करना है। मतलब अच्छे तरीके से पहले अपने फेस को वॉश कर लेना है, उसके बाद थोड़ी सी क्रीम लेकर हमने अपनी स्किन पर मसाज करते रहना है जब तक ये क्रीम अच्छे तरीके से हमारी स्किन में अब्जॉर्ब नहीं हो जाती है। और गर्ल्स और बॉयज़ दोनों ही इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से तो ये क्रीम आप लोगों को रिकमेंडेड है, क्योंकि बिल्कुल ही लाइट फ्रेगरेंस के साथ और बिल्कुल ही लाइट वेट फार्मूला मुझे इसका फील हुआ। जिस तरह गर्मियाँ हैं तो गर्मियों में तो ख़ास तौर पर ये क्रीम मेरे हिसाब से बहुत अच्छी रहने वाली है, क्योंकि जब हम कोई थिक क्रीम लगाते हैं अपने फेस पर, बेशक कोई भी क्रीम हो गई इसके अलावा भी, तो अप्लाई करने के बाद हमें बहुत ज़्यादा हैवी फील होता है, पसीना आ जाता है हमें अपनी स्किन पर, या हमें ऑयली सा फील होता है। तो क्योंकि ये एक लाइट वेट फार्मूला है तो गर्मियों में भी मेरे हिसाब से ये अच्छा रहने वाला है। बाकी आपकी मर्जी की बात है, दोनों में से कोई भी बाय करें और यूज़ कर सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। हाँ, वीडियो एंड करने से पहले एक बात आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप में से भी कोई hydra glow serum cream ये पहले से यूज़ करता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है कि आपको इसके रिजल्ट्स कैसे लगते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा जो मेरे बाकी व्यूवर्स से देखने वाले हैं और वो भी अगर ये क्रीम बाय करने का सोच रहे हैं तो उनको और अच्छा आइडिया हो जाएगा कि इस क्रीम के रिजल्ट्स कैसे हैं आपका कमेंट पढ़ने के बाद। तो अब करता हूँ मैं अपनी आज की वीडियो को एंड और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।